हाला अब्रीबाल बुद्माइट व्लॉफ यूटूब चैना और दोस्तों आज का मारा सेशन है यहां पर लो डिस्क्रेशन करेंगा और अर्रप MDPC-CVT-1 मैं पूछे का इंपॉर्टन कोशन जो आपके CBT-2 में भी ग्लाइस पूछे जा सकते हैं चलिए सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं फस्स फॉफ आपको बताना जाओं कि मेरा नावन रहा है और मैं आपको आरे कैडमी में एससी केटिगरी में जनरल अवाइने स्टेक्ट लोपड़ाता हूं यह सारे सब्चेट जो आपको आपको देखने को मिलेगा और मैं दोस्तों सारे के सारे जो एक्जाम ह हूँ और दोस्तों यह मेरा कोड है NG10 जिसका यूज करके आप Unacademy में maximum discount अवाइल कर सकते हो चाहिए ससी हो बैंको रेल्वे हो कोई सीपी कैडिगरी हो सबसी इंप्रेंट बार बात दोस्तों मों आप देखने को मिलता है Unacademy SSC scholarship test दोस्तों आम बात करेंगे इसके बारे म से using Unacademy Learning app भी दे सकते हो इसके लाँ दोस्तों आप इसको वेबसाइट से भी दे सकते हो यहाँ पर दोस्तों मैं बात करो तो आप से 40 कोशन पूछे जाएंगे 50 मिनट का टाइम होगा यह test बिल्कुल फ्री होगा और bilingual होगा और बाद में आपको इसका वीडियो solution भी बिलेगी 1150 लाओ तो 50% की scholarship मिलेगी रंक अगर आप 50 मन से 500 लाओ 25% की scholarship मिलेगी रंक अगर आप 50 मन से 1000 लाओ 20% की scholarship आपको देखने को मिलेगी आगे बात करें दोस्तों आपके बारे में और हाथ एक लेक्टर का अप्लोड भी डाउनलोड कर सकते हैं बुकुल वेल स्ट्रक्चूर मैनर में और जो अपकमिंग वीडियो है दोस्तों आप उनको लाइफ देख सकते हो और बात में उनको भी दोस्तों रिकॉर्डड फॉर्म में आप जितनी बार चाह उतनी बार द सकते हो जैसे कि आप मुबाइल फोन से करते हो उस तरीके से आपके अनके लविंग के थूरू हो जाएगा और दोस्तों यह एक्स्परियेंस है मच बेंडर होगा किसी भी ऑफ्लाइन क्लास से तो गाइस इस समय हम बात करें तो वन येर की फी यह से डबल जेरो यानि कि थी यानि कि व्लोग पात थे तो 542 रुपीज पर मन और तुवियर की फी दोस्तों 700 डबल जेरो यानि कि 325 रुपीज पर मन पर गाईस यह भी आपको पेनी करना जस्ट यूज दी कोड एंट इंस्ट आपको दोस्तों 10% डिस्कॉंट बिलेगा और यह जो प्राइजेस आप द तो आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों कि इसके ऑथर कौन है एक बहुत इंपोर्टेंट सवाल और गाईस अगर बात करूँ तो करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलेगा अनू बंदोपाद्ध है ने यह बुक लिखी है काफी इंपोर्टन कोशन है दोस्तों तो इसको ज आगे दोस्तों बात करेंगे हमपी हमपी दोस्तों आप जानके हूँ यह युनेस्को वर्ड हेटेस साइट है है कि नहीं और यह आपको कहा पर मिलेगा यह आपको करनाटा की मिलेगा हमपी की टेंपल बहुत जादा फेमस है और इसको दोस्तों युनेस्को वर्ड हेटेस स और हम भी दोस्तों बात केर तो कौन सी नदी के किनारे कौन सी नदी के बैंक पर श्रित के किनारे एक और दोस्तों याद अपने है आपको आपसे पूछा जाता है कि जो सांची का स्टूप है उसको UNESCO wheelchair site का dig리र किया गया तो दोस्तों जो सांची स्टूप है उसको 1989 में किया ग हमारे देश में टोटल कितने जो इसको वर्ड एंटेस साइट है तो करेक्ट टांस हो जाएगा 40 जिसको दोस्तों आप थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो देखो इन में जो कुल्चरल साइट है जैसे कि फोर्ट अगएर हो में यह कितने है 32 इसमें दोस्तों जो नैश चलिए अगले कोशी हैं तरफ मोख करते हैं धोकांगली ट्रेंट रॉडबरी यह कभी होई थि यह कोशन आप सेों जा रहे है कॉस dumping अब दैसमें बात करेंगे खुस बहुत कुछ यातर है जैसे कि काकोरी ट्रेन ड्रवणिक इसने की थी, यह की थी हिंदोस्तान इपब्लिकन असोशियेशन ने, HR तो यह बना गया गया था, 1924 में बना गया था, और कौन सी प्लेश पर बना गया था, तो यह भी आपनों के बड़ा इंपोर्टेंट हो जाएगा, यह दोस्तों कानप बात कर चल शिखराजाद, राम प्रशाद बिस मिल, अस्पाक उल्गा खन ये सब बोगे और दोस्तों जो काकोरी ट्रेंड रॉबरी है ये 9 अगस्त के विए ती काकोरी दोस्तों कहां पर है तो ये आपको लगनों के पास में एक जगा मिलेगी कहां पर है उत्तर प्रदेश म है और जो दोस्तों यूपी के जो सियर में योगी आई तरह तो लोगनों इसको काकोरी ट्रेंड एक्शन के नाम से जानेगी क्योंकि ये हमारे लिए गर्व की बात है तो ऐसा भी दोस्तों कहा गया है तो यह आप लोग को याद हमें यहां पर गॉर्मेंट की दोस्तों जो ग्रिनाइट से बना हुआ है पहली बात तो आपको यह याद रखना है और कौन से कलर का ग्रिनाइट है दोस्तों ब्लैक यह रीजन है कि इस टेंपल को हम लोग ब्लैक पगोडा के नाम से जानते है यह भी कोशन आता है ब्लैक पगोडा यह बात करेंगे गईस जो ब्लैक हुआ करतें जिकका नाम किया थे थłem नohär दोस्तों इस टेंपल को बनाया है और यह एक्जाम में मैंने आता हुआ खवा देखा है एन्नहों न दोस्तों इस सब्सक्राइं बना है और यह इस तरी कि आ जरे ऐ सपनिक यहाँ की जो राजधानी इसका नाम क्या बुनिश्वर बुरिश्वर को दोस्तों हम लोग टैंपल सिटी आफ इंडिया मुलते हैं, वहाँ पर लिंग राज, इस तरीके के बहुत भी फिर्मस फिर्मस दोस्तों टैंपल आपको देखने को मुलेंगे, तो ये भी काफी इंपॉर्डिंग कोशन आपके लिए बनेगा, आगे बात करत दोस्तों, जो पंचायते होती हैं, और जो लगर निगर मेरी की municipality होती है, उसमें अगर कोई वैक्ती दोस्तों, मेंबर बनना चाता है, तो या फिर election लाणना चाता है, ना मेंबर बनने के लिए, तो उसकी minimum age कितनी होती है, तो गाई सबसे पहले बताओ, 35 minimum age किसके लिए होत और विधान परिशत जिसको हम लोग लिजिस्लेटिव काउंसल बोलता है 25 दोस्तों किसके लिए होती है एक तो लोगसभा के लिए होती है दूसरी दोस्तों हम लोग बात करें तो लिजिस्लेटिव असेमली के लिए आपको दिखने को मिलेगी तो मैं यहां पर साइज में लि अच्छे से पढ़ना है और मिनियम कितनी एज में आप वोट कर सकते हैं तो 18 और यह कौनसा अमेंडमेंट से हुआ था सिक्स्टी फ़र्स अमेंडमेंट से हुआ था और यह कौशन दोस्तों हमें यूपी-पी-स को पेपर हुआ था संडे को उसमें पूछा गया था कि जो वोटिंग से रिलेटेड जो अमेंडमेंट है जिसमें वोटिंग केज को रिड्यूस किया था 21-18 यह कौनसा दोस्तों जो गंगा रिवर है उसको बचाने के लिए वाटर को रिजूबनेट करने के लिए यह हम बात करें तो जल प्रांति अभियान लाया गया था और उससा में दोस्तों बात करें जो पुरा यह वाटर से रिटेट जो भी डिपार्टमेंट थे इसको कौन डेकरी थी और दोस्तों यह कपका था तो यह था दोस्तों पाथ जूल 2015 की बात है तो काफी important question है दोस्तों यह वाला आपको याद वना है Sorry पर मिलेगा यह आपको तमिल नाडु में देखने को मिलेगा यह काफी important questions है जो आप को याद रखना है इसी तडिक से कहएगा आपको करनाटा के मिलेगा कुंदन कुलम् को भी सबसे बड़ा है वो भी तमिल नाडु में आपको देखने को मिलेगा अगर हम बात करें काकरापा आपको गुजरात में देखने को मिलेगा, रावत भाठा आपको राजिस्थान में देखने को मिलेगा, तो इस अगला कोईशन देखते हैं दोस्तों, वर्ड ट्रेड और्माइजेशन जिसको दोस्तों पहले हम लोग किस नाम से जानते थे, जी ये डबल टी, जैस वानू, ग आपको दोस्तों मुझे लेक्चर के कोमेंट में बताना है, इसका जो हेड़ कोईटर है, वो कहा पर है, और इसमें टोटल कितने मेंबार है, ये वी बात आप लोग मुझे यहां पर बताएंगे, ठीक है गाईज, तो चलिए, अगली कोशिन की तरब वो करते हैं, बांदी पूर, टाइगर रजव्, दोस्तों में बात करेंगे, तो और आपको कहां पर देखने को मिलेगा, अगली कोश्ण, चलिए, आगे देखते हैं दोस्तों, NIC का फुल फॉर्म क्या होता है, यह मैंने आपको पहली भी करा है, National Informatic Center, National Information Culture, National Informatic Central, यह फिर Nationalism Information Center, दोस्तों, correct answer हो जाएगा, National Informatic Center, जो है, यह इस question का correct answer आपको देखने को मिलता है, चलिए, फर्दर मुझ करते हैं, दोस्तों, माल लीजेगा, हम और यह Parliament, कोई कानून को पास करती है, Parliament पास करती है, ठीक है ना, Parliament में आपको लोकसभा, राजसभा दोनों में ले लिया, उसके बाद दोस्तों, इन्होंने कोई भी जो बिल है, उसको पास कर दिया है, अब वो दोस्तों, finally act या फिर कानून कब बनेगा, जब वहाँ पर signature हो होंगे, किसके बताओ, यह होंगे, किसके President of India के, और अगर यह UK होता दोस्तों, तो यहां परे signature होते है, किसके Queen या फिर King के है, तो यह बात भी दोस्तों, आपको ज़रू से ज़रूर याद रखना, और मैंने पॉलिटी में जो courses पढ़ा है, वहाँ पर आपको पूरी की रूशा दोस्तों से वहाँ, कि लाँ आप, किस नाम से जानता है, इसको आज की रेट में हिर्जा के नाम से जाता है, ठीक राज획ना, प्रआप रखना राज घür को जाता है, यह समय में पुछ के लोग सा घंगा और दोस्तों ये खल दिया तक जाएगा और खल्तीया जो है गाईस यह पोकहतल मिलेगा वेस्ट में गिंगउल में देखने को मिलेगा तो यह पूरा का पूरा हुआ तो आपको देखने को मिलता है चलिए अगले जब इंडिया आया था तो एक battle हुए थी जिसका नाम तब battle of kelnal और करनाल खहाँ पर है? हर्याना में. जो battle of करनाल हुए थी दोस्तों किसके बीच में हुए थी एक तरफ थी नादिर शाह वर्सस दोस्तों एक fun loving king था जिसका नाम था मुहम्माद शाह रंगीला अपनी हरकतों के चक्कर दोस्तो इसको रंगीला काया ता और इस बैटल ने मुहम्माद शाह रंगीला को डिफीट यानि की हार का सामना करना पड़ा उसके बाद दोस्तो यह जो बैटल यह कशो थी यह हुई थी 17,39 में कः जो शाजहां वा करता था जिसका टेनुउट कब से a chop से श्वयक्ति ने शाजहां ने दोस्तों क्या मनाया तो पता है यह जो है इसका जो शेप था यह पीकउक की जैसा था यायरि कि मंनूर की जैसा था ठीक है और इसमिंडों कोहिनूर हीरा भी लगा होगा करता था तो यह तो बात में दोस्तों बात के तो एमनुब कर 나올ुदे कोहिनूर हुरा किसके महराजा रंजीक सिंखे तो वह कुछी बात है हमने या पर कोईलों के बारे भी या पर की हैं चलिए अगले कोशन इक तरफ दोस्तों हम लोग यहाँ पढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला कोशन हमारा क्या है गई सबसे पूछा जारे जो गुरुणानात देव जी है इनका बर्थ कब हुआ था दोस्तों हम बात करेंगे सबसे पहले इनका बर्थ कहां हुआ था दोस्तों इनका बर्थ हुआ था नंकाना साहिब और ये नंकाना साहिब आज के रेट में पाकिस्तान में और वहाँ पर भ पंद्रा अप्रेल और वाइस इयर था 1469 और इन्होंने दोस्तों जब सिख धर्म की शुरुवात की थी उस समय दिल्ली सत्मत पे राजा हुआ करता था सिकंदर लोगी ये कोशिंग में दोस्तों आप लोग को पता होना चाहिए ठीक है चाहिए अगले कोशिंग करत दोस्तों लोग यहां पर बढ़ते हैं where is deepest point or north दोस्तों प्रिथवी पर जो सबसे गहरा बिंदू है वो कहां पर है तो वाइस यह आपको मिलेगा एक गर्थ में एक ट्रेंच में और उस गर्थ का नाम का है मरियाना ट्रेंच यानि कि मरियाना आपका गर्थ हम लोग इसको बोलेंगे और इसमें दोस्तों लग भग 11 किलो मीटर मीचे जब आप जाओगे तो इकदम lowest point मिलेगा और इस point को दोस्तों क्या कहा जाता है यह आप लोग ने definitely सुना होगा इसी point को दोस्तों हम लोग बोलते हैं Challenger Deep क्या मुलते हैं दोस्तों Challenger Deep किसा हो तो यह बहुत important question है जो आप लो important है जो आपके question दोस्तों exam में पूछे है की chances यह पर आपके बंगे चलिए अगला question दोस्तों यहां पर दिखते है देखिए अगला question क्या है सरिष्का National Park कहां पर है गुजारात में सबसे important national park ने गिर्द ने शनल पार है राजिस्तान में दोस्तों आपको बात कें केवला दे बता सकते हैं जो यूपी में जो नैशन पार्क है उसका क्या ना है मैं चाहँ हो कि आप लोगे इस कांसर कमेंट में दे और दोस्तों महरास्त्रा में तो आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे तो फिलाल इसको शाया करेक्ट कांसर हो जाएगे दोस्तों राजिस्थान और तो आपको पता है कि पहले हुआ करता था यूएस्स रूपर यूएस्सरी ना यह आप लोगे वे उक्टम इसके पंद्रा पार्ट होए और इनी पार्ट में से एक बनता है रुश्यन फेटरेशन और आपसे दोस्तों पुछा जा रहा है कि यूश्यन फेटरेशन बना वह क कभी बना तो दोस्कों यह आपको बना है 25 दिजर्वा को 1991 अगे ने बना के बहुत इंपोर्डन कोशन दोस्तों तो अर्वार यह सबसे बड़ा पोशन है वो रशी आई है अगला दिखते हैं गेटवे आफ इंडियो किसने बिल्ड किया और यहां पर कोशन क्या होना चाहिए इसने बसिकली डिजाइन किया तो गैस यह रखती था जॉर्ज मिटेट और आपको पता है कि यह किसके संबान के लिए दोस्तों बनाया गया था यह दोस्तों बात करेंगे तो इंग्लेंड के राजा थे और पहली बार की राजा दोस्तों इंडिया आया था कम आया था 1911 मे जब दिल्वान दोस्तों लगाया गया था उससेमें वाई से था अहा था हॉड् leopard लेकर फोर मुडेंगल है और आपको देखने को मिलता है यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरेटिंग सिस्टम जैसे कि आपके लिए मैं आंसर बताना चाहूंगा इसी तरी की दोस्तों में अगर बात करूं मुबाइल के लिए तो एक आपका आपका अपरेटिंग सिस्टम लगी मुबाइल के लिए हैं यहां पर याद रखना है अरह दिखते हैं दोस्तों इंडिया में नुक्लियर प्रोग्राम को किस्ट शुरुआत किया दा तो गैस यहां पर करेक्ट आंसर बताना है आपको सत्यनाद भोस, डॉक्ट एपीज अब्न किर्दा, डॉक्टर Vy अमन या फिर डॉक्टर होमी जहां गीर भावआ करेक्ट आंसर दोस्तों अपको क्या मिलेगा पता हीं जना तो दोस्तों esse questions में हम ब बात करेंगे करेक्ट आंसर आपके मिलेगा डॉक्टर ओमी जहांगीर भावा पादर आफ इंड भी बोल सकते आप इनको इस चीज का निकले पोगराम का तो बहुत ज़्यादा इंपोर्डियों कोशन में से एक कोशन दोस्तों यह आपके एक्जाम में बनता है मालाबार रिबेलियन दोस्तों यह मालाबार रिजर में होता है कहां पर केरला में इसी के दोस्तों में बात करें तो मोटला रिवाल्ट भी बोल देते हैं और यह दोस्तों बिसेक्ली किल लोगों ने किया था यहां पर बात करें तो अगेंस इस इंडिया कंपनी भी और दोस् आगे बाद करते हैं लाइफ गुफाय कहां पा रहे हैं? दोस्तो यह आपको अरगवान में रहा है उनेस्टो वर्ड एक बना दिया गे है। प्रवाइटिंग से नाइटीन इनस्टों वर्ड एटेस साइट प्रवाइट कर दिया गया था तो अगेर मैं बोलूआ कि काफी इंपॉर्डन कुश्यन है जो आपको पढ़ना चाहिए चनिके और चिनग से एंब चलिए। थो तो स्साटियर मैनेज करता है कम्म्यूटर सिस्टम हूं किरिद्ध करता है आपके सुर्ज़ काम करते थो फुरा मैनेज करते है कि इसको क्शोक है पूरी तरीके से से मेनेज करने काम करता है computer system को अगर देखते हैं दोस्तों Montrex record जो है वो किस से लेटेड है देखो भई Montrex record जो यह वेटलेंड यानि कि आद्रभुमी से लेटेड है ठीके ना वेटलेंड को हिंदिन क्या होते है आद्रभुमी और वर्ड वेटलेंड दोस्तों कब आता है second family को आपको देखने को मिलता है वेटलेंड जो दोस्तों में बात करेंगे वो साइन किये गयाते है और रामसर एक जगाई रांग है और उसको कोई भी साइट अगर Montrex record में आती इसका मतलब दोस्तों उसमें बहुत आ इंसानों के दोरा और उसको हमको ठीक करने के ज़रूत है इस समय इंडिया से दोस्तों दो ऐसी साइट है जो हम लोग बात करेंगे जो वेटलेंड है जो किया रभूनी है लेकिन वो Montrex record में आगे तो लोग टक लेक है और दूसरा दोस्तों में बात करेंगे केवला देओ केवला देओ नैशनल पार्क लोग टक लेक आपको पता है यहां पर वर्ड का एक मात्र फ्लोटी नैशनल पार्क लेक जिसका नाम का है कीबूल लाम जाओ नैशनल पार्क तो आपको दोस्तों यह भी याद रखना है तो यह दो ही इंडिया से साइट है इससमें पहले चिलका लेक भी थी दोस्तों लेकिन अब जो है वो चिलका लेक इसका पार्ट नहीं है तो यह याद रखना है यह अच्छी बात है कि इसके लिए चिलका लेक के रहें नेक्स कुशिंग तरब दोस्तों लोग करता है इनमें से कौन सी गैस है दोस्तों जो ग्रीन हांस गैस है वाटर वेपर, कर्वन डैसाइड, मिथिन यफिन या फिल मैंने आपको हमेशा गोला, जी एसका पॉस्टन हो अगर अगर आपको देखने को मिलेगा तो आप लोग इसके तरफ जरूर जाएगा, करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलेगा और गाइस अगर हम बात करें इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, वर्ड वाइड वैब कंसूर्टियम जो है दोस्तों इसका फुल फॉर्म आपको देखने को मिलेगा, आगर देखते हैं, सिस्टींथ लोगसभा के दोस्तों स्पीकर, सबसे पहले बात करो, जी भी माउल जी और दोस्तों ये कहां से इलेक्शन रड़ती थी, अप्तों इलेक्शन नहीं रड़ती है, इन दौर से हैं, तो ये बात को दोस्तों आपको याद रखाया, और फॉर्स्ती मेल लोगसभा सब्स्पीकर, मीरा को आती, जो की शशाराम से चुना रखती थी, और वो दोस्त यहां पर दोस्तों आपको मिलेगा पाक स्ट्रेट यानि की पाक जलसन नहीं, तो इंडिया को शिलंका से यही सेपरेट करता है, यहां पर दोस्तों आपको गल्फ ऑफ मननार मननार की खारी भी मिलता है, लेकिन अब कोई एक चूस करना हो दोस्तों तो आपको पाक स्ट्रे चार्स विलिकिंस ने, हेंडी थॉमास सर, कोलबुक ने, जेम स्पिंसप ने, यह फिर विजियम जोंस ने दोसों, जेम स्पिंसप ने क्या किया था? इसने 1837 में अशोक के इंस्रिप्शन को रीड करने वाला यह पहला वेक्ति बना था अशोक के जितने भी क्या थे दोसको जो इंस्रिप्शन वगएरा हुआ करते थे उसको रीड करने वाला यह पहला आदमी बना था, जेम स्पिंसप ठीक है? और इस कोशिन और करेक्ट टांस वो जागा दोस्तों, विजियम जोंस और यह इन्होंने कहां पर मनाई था? दोस्तो और क्या किया था? अगर आपसे कुश्चन आने तो बिता सकते हैं. दोस्तों, जो हमारे उपनिशद है, उनका इंगलिश में ट्रांसेशन करने की इसने कोशिश की थी. ठीक है? और दोस्तों, अगर हम बात करेंगे गिलियम दूस के बारे में, इसने अभियान शकुंत्रम क इसने का ट्रांसेशन पूरा कंप्लीट कर दिया था इंगलिश में और जुनागर इंस्क्रिप्शन का भी कर दिया था. नहीं उपनिशत का पूरा दोस्तों हुआ नहीं है, तो नहीं भी कंचिलर कर देते हैं, उसको आप छोड़ दो, आप तो बस याद रखो, एक क्या किय दोस्तों इसने अभिज्ञान शकुंतनम जो काली दास दी की है, उसको कंप्लीट ट्रांस्लेट के इंगलिश में, दूसरा जुनागर इंस्क्रिप्शन को जुनागर के विलेट की, यही कोर्शन आपको याला है. अबला, दोस्तों जो हमारे कॉंस्टिशन का एड़ शेड इसमें आज भी दोस्तों राजिस्थान इंक्लूड़ नहीं है, जबकि दोस्तों मैं आपको बताओ, तो यहाँ पर नेपाली इंक्लूड़ है, जो नेपाली लेंगेच है, वो बिल्कुल इंक्लूड़ है, लेकि राजिस्थान ये इंगलिश ये इंक्लूड़ नहीं है, दोस्तों जो विजय नगर किंडम था उसका फांडर को अंता तो 1336 में आपको याल होगा जो मैंने आपको हिस्टी बढ़ाई थी मुहम्मद बिन तुगलग के टाइम में विजय नगर अंपैर बनाया गया था और जो विजय नगर अंपैर उसके फांडर थे दो भाई और सबसे ग्रेटेस किंग थे विजय नगर अंपैर उसके वह कौन थे कृष्ण डेव रहा है जिन्होंने अमुक्त माल्याद नाम की बहुत इंपॉर्डेंट बुक है वह भी लिखिये अर्ला दोस्तों अकबर के दरबार की भाषा क्या थी यही भाषा दोस्तों दिल्ली सतनक की भी थी सेम लैंगवेज ड्ली सतनक की भी थी सेम लैंग़ेख मॉलो की मही थी और दोस्तों ये वाषाथ चंभ परता है बुछ अनगे अगेवड ले डेस이스 पुइट इंडिया मोवेंट के दौरान 1952 में, तो दोस्तों, अरुना ऐसाफ़ी ने अंडर्गांड एक्तिविट चलाई कि जय आ आंधुलन किये थे, यहां पर दोस्तों, करेक्ट टांसर आपका क्यों होगा है, फिट इंडिया मोमेंट आपका, करेक्ट टांसर दोस्तों य ये फिर हाकी मजमल थान, दोस्तों याद रखना, मॉंबल लिजिन्ना ने कभी भी इसने पार्ट सक्ट नहीं किया, अशायोग अंदुरन में, अशायोग अंदुरन कब से कर्थे चला तो 1920 से लेकर 1922, अगयन इंपॉर्डिल कोशन है इसको याद रखेंगे, अगला, दोस्त अर्थ का, मैं बात करों, तो 11.86 अर्थ ही है, असला समझ रहे हो, भा, दुनिया, मतलब जो पृत्वी पर लंगभद 12 साल है, दोस्तों एक साल के बराबर है, इसके जुपिटर के है, तो जितने में दोस्तों जो पृत्वी है, लंगभद 12 बार बार बुन जा रही है, उत् काफी इन्पोर्टन कोशन थाए, अब दोस्तों, आप अने अकाडमी पर कुछ भी लिए, आपको इन अप्रोप्रियेट कॉंटेंट बिले, तो आप उसको रिपोर्ट कर सकते हो, रिपोर्ट करने का लिंक दोस्तों हर यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में भी आपको अगेडरी में टीक्यांच को तेकू थाए, तो आकेडमी टीक्राम हिए, त्यक्सेसों को तो मुझा एओ, एक तो आपको नम स्कारिए, तो आपको आपको आजिए.